आधी आबादी को पूरा हक दिलाने के लिए संसद में अब नारी वंदन अधिनियम को पेश कर दिया गया है और उम्मीद यह है कि बहुत जल्दी इसे पारित भी करा लिया जाएगा और इसके बाद संसद और विधानसभा में महिलाओं की हिस्सेदारी तकरीबन 33 प्रतिशत होगी। और इसी पे बात करने के लिए इस वक्त हम संसद से बस कुछ महज किलोमीटर दूर गाजियाबाद में मौजूद हैं, लेकिन हमारे साथ मौजूद हैं वो अल्पसंख्यक महिलाएं जिनके बारे में लगातार ये सरकार बात करती आई है। तो बात करते हैं इनसे कि इनका क्या कहना है। आप अपना नाम बताइए।
मेरा नाम जी फिरदौस चौधरी है।
फिरदौस, ये बताइए आप कि कल एक बिल लाया गया है कि महिलाओं को आरक्षण दिया जाएगा, क्या लग रहा है अब आपको?
जी मैं बहुत खुश हूँ कि महिलाओं को आरक्षण दिया जाएगा। इससे कि जो महिलाएं जिन्हें हम जिन्हें हम महिलाओं को कुछ नहीं समझा जाता था कि उन्हें भी अब आगे आके अपनी शिक्षा ग्रहण करके हम
अब तो विधायक और नेता बनाया जाएगा आप लोगों को, सांसद विधायक।
जी बिल्कुल यही कोशिश रहेगी कि हम भी अच्छी शिक्षा ग्रहण करके और विधायक और शिक्षा बने और अपने देश का नाम रोशन करें। और महिला आरक्षण में मैं अपनी भारतवासी सभी महिलाओं को ये शुभकामनाएं देना चाहूँगी कि यह उनके लिए बहुत ही उन्नति और खुशी की बात है कि हम सबको ये महिला आरक्षण मिल आरक्षण मिला मिलने जा रहा है।
तो इसके बाद आप भी सोच रही हैं कि नेता बन लिया जाए?
<laughs> जी नहीं, मैं नेता बनने के लिए नहीं सोच रही हूँ।
अच्छा, क्या बनने का सोचा है?
जी मैं लॉयर बनने की सोच रही हूँ।
अच्छा, वकील बनेंगी तो फिर तो नेता बन ही जाएंगे। आपका क्या नाम है?
मेरा नाम आफरीन है।
ये कह रही हैं कि नेता तो नहीं बनना, लेकिन बहुत बढ़िया हो गया।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, लड़कियां कुछ भी बन सकती है, नेता बन सकती है, क्योंकि हम आजकल देखते हैं लड़कियां एरोप्लेन सब कुछ चला रही हैं। हमारे राष्ट्रपति मुर्मू हैं जी हैं, तो लड़कियां भी बिल्कुल भी पीछे नहीं हैं।
तो अब तो आरक्षण भी मिल गया, अब एक तिहाई जो सांसद होंगे, एक तिहाई जो विधायक होंगे, यानी सौ में तैंतीस अब तो महिलाएं होंगी।
जी जी, तैंतीस फीसदी, बिल्कुल तैंतीस फीसदी सीट महिलाओं की रहेंगी, क्योंकि हम देखते हैं हमारे आसपास बहुत से ऐसे मुद्दे हैं जिन पर बात नहीं होती है, लेकिन अगर लोकसभा में तैंतीस फीसदी सीट महिलाओं की रहेंगी तो उन मुद्दों को मुद्दों को आगे लाया जाएगा।
अच्छा, एक बात बताइए, अब ये कह रही हैं, अब ये जो आरक्षण दिया गया है इसमें महिलाओं का है और जो दलित महिलाएं हैं यानी SC,ST समाज की हैं उनको अलग से दिया गया, अलग से दिया गया उन सीटों में जो पहले से SC,ST के लिए रिजर्व था, अब उसमें भी तैंतीस परसेंट दलितों के लिए होगा।
हाँ, वन थर्ड दिया गया है जी।
जी, लेकिन अब ये बताइए कि क्या मुस्लिम महिलाओं या जो OBC की हैं उनके लिए भी अलग से होना चाहिए या आप प्रसन्न हैं?
नहीं नहीं जी, उनके लिए भी अलग से होना चाहिए, जैसे जी मुस्लिम महिलाओं के लिए और OBC के लिए भी अलग से होना चाहिए, क्योंकि हमने 2019 में दिल्ली में देखा एनसीआर में महिलाओं ने बहुत सपोर्ट किया है इस जो बिल एनआरसी में, वही मुस्लिम महिलाओं ने बहुत आगे योगदान भी दिया है, तो इसलिए उनके लिए भी सीट होनी चाहिए, OBC अलग से होने चाहिए, जैसे उनके लिए एस टी आर जी, शुरुआत हुई है, लेकिन इन्हें भी मौका मिलना चाहिए, OBC और मुस्लिम महिलाओं को मिलना चाहिए मौका।
मुस्लिम महिलाओं के लिए एनआरसी अलग से। लेकिन एक शुरुआत तो हुई ना। कैसी हो अम्मा?
ठीक है भाई।
हाँ?
ठीक है भाई।
ठीक हो?
हाँ जो भी अच्छा ही हो रहा अल्लाह जो कर रहा है अच्छा ही कर रहा बेहतर।
आज़ादी के बाद ही पैदा हुई ना अम्मा?
हाँ आज़ादी हाँ आज़ादी के बाद यह पैदा हुई हाँ।
हाँ? पैदा आज़ादी के बाद हुई।
हाँ पैदा आज़ादी के बाद।
तो ये बताओ, लोग कह रहे हैं कि महिलाओं के लिए एक आज़ादी का और नया मौका आ गया, अब तो सौ में तैंतीस जो है विधायक सांसद अब महिलाएं बनेंगी, कैसा लग रहा है?
अच्छा लग रहा, बहुत अच्छा करा, अच्छा है, औरतों को मिला है जो सब मिला अच्छा हुआ। हमारे लिए सबके लिए अच्छा ही है भाई, हम तो अनपढ़ आदमी हैं, क्या कर सके।
अरे आप अनपढ़ नहीं हैं, डिग्री नहीं, आपने तो दुनिया देखी है।
<laughs> दुनिया देखी हाँ भाई भाई चलो अभी औरतों को इतना मिलना तो फिर भी बहुत अच्छी बात है।
कुछ फर्क पड़ेगा
हाँ पड़ेगा, बहुत फ़र्क पड़ेगा।
औरतों के माहौल में? कुछ फर्क पड़ेगा?
हाँ मतलब फ़र्क फ़र्क बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। औरतों को जब औरतों की सीट भी दी जाएगी, उनकी में छूट करी जाएगी तो बहुत कुछ होगा, बहुत ज़्यादा कुछ मिलेगा। अल्लाह बहुत बड़ा। ठीक।
जी नमस्कार, क्या नाम है आपका?
राशिदा परवीन।
आ, ये बताइए, ये जो तमाम चीज़ें हो रही हैं, अब ये तो विधेयक रख दिया गया संसद में, दो दिन में मुझे लग रहा है कि पारित भी हो जाएगा। हाँ, फिर वो भी वक्त आएगा, हालांकि वक्त अभी लग रहा है पाँच छः साल और लगेंगे, लेकिन वो वक्त आ जाएगा, शुरुआत हो गई। महिलाओं को आरक्षण दिया गया है। कुछ नेता हैं जैसे एमआईएम के ओवैसी साहब हैं, वो कह रहे हैं कि भैया ये तो मामला सही नहीं है, महिलाओं, मुस्लिम महिलाओं के लिए अलग से आरक्षण चाहिए।
देखो, मुस्लिम महिलाओं के लिए आरक्षण जरूरी है क्योंकि कुछ लोग पीछे है, पिछड़े हुए हैं इस चीज़ में, मुसलमानों में भी। एजुकेटेड के क्षेत्र में अब लोग पहले तो लड़कियों के बाहर नहीं निकलने देते
नेता बनने के लिए पढ़ाई की क्या जरूरत है?
थे। देखो, एजुकेटेड होगी तो देश तभी तो आगे निकलेगा।
अच्छा, आप कह रही हैं पढ़े लिखी जो हो वही नेता बने। हाँ।
नहीं, ऐसा नहीं है कि नेता बिना पढ़े या, क्योंकि उनकी सोच अलग बदल जाती है। पढ़ने लिखने के बाद देश में उन्नति भी, तरक्की भी होगी। और जहाँ तक होगा कि हर चीज़ में, हर क्षेत्र में लड़कियाँ आगे ही चल रही है इस टाइम फिलहाल।
तो क्या क्या लग रहा है, कैसा ये जो चीज़ें हो रही हैं सही हैं, गलत हैं, बस ठीक ठीक हैं, क्या है?
नहीं, अच्छी बात है कि महिलाओं को आरक्षण मिलना चाहिए क्योंकि महिलाएं आगे होंगी तो घर में भी, देश में, हर चीज़ में तरक्की बढ़ती जाएगी।
लेकिन ऐसा ऐसा तो नहीं होगा। देखिए ना, हमने देखा है कि पंचायत में आरक्षण पहले से है, लेकिन होता क्या है, महिलाएं तो अब बनेंगी तो महिलाएं हैं, लेकिन चलता है प्रधानपति, सरपंच पति, मुखिया पति, कहीं ऐसा तो नहीं होगा विधायक पति, सांसद पति।
एक चीज़ आपने देखा होगा कि अब जैसे इलेक्शन भी होते हैं तो उसमें महिलाओं को भी सीट दी जा रही है, जैसे पार्षदी का हो गया, प्रधानी का हो गया, तो उसमें महिलाओं को वो दिया जा रहा है, मतलब जी बिल्कुल।
अब विधायक सांसद को दिया जाएगा। लेकिन वही तो मैं पूछ रहा हूं कि आप देखती नहीं है पार्षद पति, ये कौन सा पद होता है?
जी।
पार्षद
बनती तो महिलाएँ हैं, लेकिन वो रबर स्टैम्प।
लेकिन चलाते जो है वो पार्षद पति भी चलाते हैं, लेकिन कुछ जो थिंकिंग होती है वो महिलाओं की भी होती है।
तो मतलब आप प्रसन्न हैं आप इससे?
बिल्कुल होना चाहिए।
अच्छा जी बेटा, क्या नाम है आपका?
जी खुशबू चौधरी।
हाँ?
खुशबू चौधरी।
खुशबू क्या करती हैं?
जी ये जो बिल पास हुआ है ये महिलाओं के हित।
आप करती क्या हैं ये बताइए?
जी मैं पढ़ती हूँ।
पढ़ाई कर रही हैं? क्या जानती हैं इस बिल के बारे में?
मैं ये जानती हूँ कि ये महिलाओं के लिए, लड़कियों के लिए जो बिल पास हुआ है ये बहुत अच्छी बात है। मतलब लड़कियाँ हर चीज़ में पीछे रहती थी, अब आगे हो, होंगी, मतलब लड़कों के बराबर होंगी। ये बोलते हैं ना कि तुम लड़की हो तुम पीछे रहो या ये मत करो वो मत करो, ऐसा कुछ नहीं होगा। अब जो जो लड़कियाँ चाहेंगी वो करेंगी और सबके पेरेंट्स उन्हें सपोर्ट करेंगे। और ये
नहीं, अब तो लड़कियों को नेताजी बनाने के लिए आरक्षण दिया जा रहा है, विधायक, सांसद बनेंगी आप सांसद?
जी जी बन जाएंगे।
हाँ?
हाँ जी।
मतलब अब तो आरक्षण मिल गया तो
हाँ जी बन जाएंगे। हम कोशिश करेंगे अपनी, और हमारे घर वाले भी सपोर्ट करेंगे, और जहाँ जिन्होंने हमें ये सपोर्ट किया है कि आपको ये बोलने का अधिकार है वो भी सपोर्ट करेंगे तो हम बन
तो मतलब ऐसे नारे लगेंगे कि गाजियाबाद संसदीय क्षेत्र से सांसद पद की उम्मीदवार खुशबू चौधरी। हाँ?
जी बिल्कुल बिल्कुल हो सकता है।
बिल्कुल हो सकता है,
बिल्कुल हो सकता है। तो एक बार अपील कर दीजिए कि अब हमें भी वोट देने के लिए तैयार हो जाइए।
अभी उम्र कम है।
अभी मेरी उम्र एज कम ही है।
अच्छा, अभी 25 साल नहीं हुई है। तो देखिए कुछ इस तरह की बातें हो रही हैं। लोग कह रहे हैं कि अब जो खास करके युवा लड़कियां हैं वो कह रही हैं कि इसके बाद हमारे दिल में भी ये ख्वाहिश अब जाग रही है कि मैं भी संसद और विधान परिषद तक पहुंच जाता हूं। आप इधर आइए, नाम बताइए अपना।
कहकशां।
जी अच्छा, आपके पीछे भी चौधरी लगे?
कहकशां। जी।
अच्छा, तो पूरा नाम बताइए।
कहकशां चौधरी।
अच्छा, तो ये बताइए, सुन लिया ना इतनी बातें हुई, क्या क्या हो रहा है, आरक्षण मिल गया अब आपको संसद पहुंचने के लिए और लखनऊ वाली विधान पर सभा तक,
जी जी। जी हम जी हम बहुत खुश हैं कि अब क्योंकि लड़कियों के लिए ये बिल पास हो गया है।
क्यों खुश हैं आप?
लड़कियों को हर मामले में पीछे रखा जाता था, अब हम भी सबसे आगे रहेंगे, सबके साथ मिलके चलेंगे हम भी।
नेता बनना है आपको?
जी नहीं, नेता नहीं बनना, लेकिन पूरी पूरी कोशिश करेंगे लॉयर बनने की।
कोशिश करेंगे आप बनने की?
लॉयर।
अच्छा, लॉयर ही बनेंगे। देखिए ये तमाम दो यहाँ पे युवा लड़कियां थी, ये कह रही थी नेता तो नहीं बनेंगे, लॉयर बनना है। अम्मा नमस्ते। अम्मा,
नमस्ते।
क्या हो रहा है?
अच्छा ही हो रहा जो कुछ हो रहा तो अच्छा
आपका जमाना तो गुजर गया कि, आ, कि, कि आप भी चाह रही हैं कि अब इस उम्र में भी कोशिश कर ली जाए।
हमारे नानी सांसद लड़ाएंगे हम नानी को अपने।
नहीं।
सांसद का चुनाव लड़ेंगे।
सांसद लड़ेंगी नानी?
हाँ लड़ेंगे लड़ेंगे।
हाँ? पक्का?
लोकसभा गाजियाबाद से।
हाँ।
तो अब इस आरक्षण के आने के बाद आप भी ख्याल कर रही हैं।
हाँ।
अच्छा ठीक है।
अच्छा ये बत, ये बताओ नानी, लोग कह रहे हैं कि जो दलित महिलाएँ थीं उनके लिए तो तुमने अलग से प्रावधान कर दिया, ना OBC वालों के लिए अलग से करा, ना मुस्लिम महिलाओं के लिए करा। आपको क्या लगता है मुस्लिम महिलाओं के लिए भी होना चाहिए अलग से?
हाँ अलग से होना चाहिए।
लेकिन हुआ तो नहीं है।
नहीं कुछ भी नहीं हुआ, क्या हुआ है?
तब फिर फिर क्या करेंगे?
मांग करेंगे।
हाँ मांग करेंगे,
हैं? कैसे मांग करेंगे आप?
अल्लाह करेगा जो कुछ करेगा।
नहीं, कोशिश करेंगे हम भी।
अल्लाह, हम भी कोशिश करेंगे, अल्लाह करेगा।
अभी तो मोदी जी कर रहे हैं वहाँ।
नहीं, मोदी जी भी अल्लाह के हुक्म तय कर रहे हैं।
अच्छा,
हाँ, उस तो ऊपर ना हो रहा कोई भी।
अल्लाह के हुक्म से मोदी जी
बेशक
हाँ,
कर रहे हैं।
बेशक
अल्लाह है जो कुछ है, अल्लाह ही कर रहा है जो भी कुछ कर रहा है, अच्छा कर रहा है।
क्या बात कर रहे हो नानी, आप कह रहे हो कि मोदी जी अल्लाह के हुक्म से कर रहे हैं,
नहीं, मोदी जी क्या बेचे है अल्लाह के आगे?
बेशक बेशक।
अल्लाह के आगे कुछ नहीं बेचता।
मतलब हुक्म तो उन्हीं का पालन कर रहे हैं।
हाँ हाँ,
हाँ, तो उन पे जो तमाम आरोप लग रहे हैं कि परेशान किया जा रहा है तो, तो गलत है ना फिर।
करो जाओ परेशान।
हाँ छोड़ो नानी, तो चुनाव लड़ोगी ना?
हाँ लड़ेंगे, तैयार हैं।
हाँ तैयार। कौन सी पार्टी से लड़ने का इरादा हो रहा है?
हमने तो मैं नाम जानती,
टिकट किससे मांगोगी नानी?
जो दे दे।
जो दे देगा।
जो दे उसका भला।
हाँ।
तो चलिए, अब नानी कह रही कि इस उम्र में मैंने भी एक पाल लिया, एक सपना पाल लिया कि अगले चुनाव में मैं भी गाजियाबाद संसदीय क्षेत्र से आ ही जाऊँगी। आप बताइए क्या क्या करती हैं आप?
जी ठीक है।
करती क्या है? ठीक तो है आप, अच्छी हैं, वो दिख रहा है। करती क्या है?
घर का ही काम करें हम तो हम तो घर का ही काम करें।
हाँ? अभी सुबह नाश्ता वास्ता तैयार?
हाँ हाँ।
हाँ? तो नाश्ते में लगी रहेंगी कि विधानसभा संसद तक पहुँचना है?
बस जी ठीक है हम तो।
अच्छा ये बताओ, छोड़ो हटाओ, ये जो आरक्षण वाला मिला है इसके बारे में सुना है कि अब तैंतीस फीसद नेता नेता जो हैं संसद में और विधानसभा में वो महिलाएँ होंगी?
हाँ ठीक है।
बढ़िया है, चलिए बढ़िया है भाई, आगे आइए। आपका क्या नाम है?
शबाना नाम है मेरा।
शबाना जी, ये बताइए, एक शबाना आज़मी तो पहले से राज्यसभा में हैं, जानती हैं, सुना है उनके बारे में?
शबाना आजमी।
हाँ?
जी सुना है।
तो अब देखिए, वो तो फिल्म जगत से आती थी, ये वो, अब साधारण महिलाओं के दिल में भी अब इच्छा जाग रही है कि हमारे लिए आरक्षण हो रहा है, तो आपको क्या लग रहा है इस बिल के आने के बाद महिलाओं को कोई फायदा होगा या सिर्फ आपको लग रहा है कि ऐसे वोट की राजनीति हो रही है?
जी वो तो फिल्म जगत से थी, मैं जान जी। जी। जी जी नहीं, इससे बहुत फ़ायदा होगा महिलाओं के लिए। महिलाओं का जो तैंतीस परसेंट है वो मिलेगा और इससे महिलाओं को फ़ायदा होगा कि महिला को पूरा आरक्षण मिलेगा, महिला अपने उससे जी सके।
लेकिन आपको अलग से तो आरक्षण मिला नहीं, जैसे कि दलित महिलाओं के लिए अलग से मिल गया, लेकिन मुस्लिम महिलाओं और OBC के लिए कोई प्रावधान नहीं है।
जी। जी जी, इसमें यही कहना चाहूँगी कि मोदी को भी OBC के लिए भी ज़रूरी है आरक्षण सीट, क्योंकि तैंतीस परसेंट जो लोकसभा में है, पिचा पिचासीवें संविधान में है ये, और ये पहले से चलता हुआ आ रहा, यानी उन्नीस सौ अठानवे में भी इसकी बात हुई थी, फिर 2002 में हुई, फिर 2010 में भी हुई, लेकिन ये आज तक पास नहीं हुआ।
और मुस्लिम
और मैं कहना चाहूँगी कि ये अब जो सरकार है, हमारी मोदी सरकार है, ये इसे पास कराना चाह रही है और सबको इस आरक्षण में हिस्सा लेना चाहिए औरतों को। और मैं कहना चाहूँगी कि इस आरक्षण तैंतीस परसेंट जो सीट है लोकसभा में, राज्यसभा में, अगर ये औरतों लोकसभा में पूरी पूरी मिलेगी तो ये हमारे लिए मतलब और गर्व की बात है, खुशी की बात है ये।
नहीं, राज्यसभा में नहीं मिलेगा, लोकसभा। लेकिन ये बताइए आप, जैसे बहुत सारे तमाम नेता हैं, आगे आइए, वो कह रहे हैं कि भैया ठीक है, ये तो राजनीति कर रहे हैं ये लोग, इसमें जो दलित महिलाएं हैं उनके लिए रिजर्वेशन नहीं है, मुस्लिम महिलाएं हैं, सॉरी माफ़ कीजिएगा, दलितों के लिए है, मुस्लिम महिलाओं के लिए नहीं है, OBC महिलाओं के लिए नहीं है, जो पिछड़ी जातियों की हैं उनके लिए भी अलग से किया जाए।
जी। जी नहीं, महिला देखो मैं कहना चाहूँगी आपकी महिला तो महिला होती है, उसमें OBC और SC,ST सब आ जाती है। OBC OBC के लिए भी ज़रूरी है, SC,ST के लिए भी ज़रूरी है। और रही बात कि जो दलित बोल रहे हैं ये बिल्कुल गलत है और हमारे लिए औरतों के लिए इस चीज़ से फ़ायदा है जो तैंतीस परसेंट हमें मिलेगा।
तो आप कह रही हैं कि ये कोई मसला नहीं है कि दलित मुस्लिम, ये कोई मसला नहीं है, महिला महिला होती है और महिला को हिस्सेदारी दी जा रही है, ये बहुत बड़ी बात है।
ये बहुत बड़ी बात है, महिला को हिस्सेदारी दी जा रही है। SC,ST और OBC के लिए भी ज़रूरी है, जनरल के लिए भी ज़रूरी है ये।
तो इसका श्रेय आप किसको देना चाहेंगी? ये जो आरक्षण आ रहा है इसका श्रेय आप किसको किसको देना चाहेंगी?
जी।
इसके लिए किसकी तारीफ करेंगी? कि देखिए तमाम सोनिया जी ने कल कहा कि ये मेरा बिल था, मोदी जी कह रहे हैं कि मैंने महिलाओं को सम्मान दिया, तो अब ये तो लड़ाई हो रही है महिलाओं।
जी, इसके लिए हम जो जी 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 देखो जो सरकार पहले जा चुकी और जिसने ये पास नहीं कराया, देखो वो, वो उस टाइम जो वो टाइम चल रहा था वो वो था, लेकिन जो अब हमारी फिलहाल गवर्नमेंट है, मोदी सरकार है, पीएम है, तो अगर ये पास कराते हैं तो इसका श्रेय मैं उन्हें ही देना चाहूँगी, मोदी सरकार को ही, क्योंकि मोदी सरकार का ही पूरा पूरा हिस्सा है इसमें दिलाने का। और अब से पहले जो सोनिया गांधी हुई और प्रियंका हुई जो मतलब
वो तो कहती है लड़की हूँ लड़ सकती हूँ।
हाँ वो तो कहती है लड़कियों लड़ सकती हूँ, लेकिन देखो अब तो फिलहाल जो पूरा पूरा एरिया तो मोदी सरकार को जाता है ना, क्योंकि मोदी सरकार ही औरतों के लिए सब कुछ कर रही है। औरतों को हर मतलब ये अब मोदी सरकार ने अब कहने वाले तो।
चलिए, मतलब आप मोदी जी से प्रसन्न हैं, बिल्कुल हैप्पी हैप्पी। ये मोदी जी से बहुत हैप्पी हैप्पी लग रही है कि भैया आरक्षण दे दिया। आपको क्या लग रहा है?
जी बहुत अच्छी बात है महिला को।
आपको भी अच्छा लग रहा है? अच्छा जी।
अच्छा बहुत मोदी सरकार जी ने महिला का पक्ष रखा, ये बहुत अच्छी बात है।
हाँ?
महिलाओं को आरक्षण भी मिलने जा रहा है, ये भी बहुत अच्छी बात है। भारत में महिलाओं को बहुत डोमिनेट किया जाता है, इसलिए बहुत अच्छी बात है हमारे लिए।
अच्छा, ये आरक्षण लागू होने से आपके जीवन में क्या फर्क आ जाएगा?
जी हमारे जीवन में बहुत फ़र्क आएगा, हम कुछ भी कर सकते हैं, अपना पक्ष रख सकते हैं। संसद सदा में संसद सभा में तैंतीस प्रतिशत महिलाओं का हिस्सा हिस्सा रहेगा, महिलाएं अपने हक के लिए लड़ेगी, ये बहुत अच्छी बात है।
तो महिलाओं की आवाज़
हाँ, महिलाएं अपनी आवाज़ उठा पाएगी, वे जो वे कर मन जो वे उनके दिल में है वे कर सकती है। इससे हमें बहुत खुशी हुई, मोदी जी ने निर्णय लिया है।
लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं कि ये तो सिर्फ़ वोट की राजनीति है महिलाओं की।
ऐसा कुछ नहीं, मोदी जी ने महिला के लिए सोचा है, बहुत अच्छी बात है।
लेकिन लोग कह रहे हैं कि ये तो वोट के लिए हो रहा है, अभी तो इसे लागू होने में छः साल, सात साल लगेंगे।
नहीं नहीं, ये महिला की महिला के लिए अच्छी बात है, वोट के लिए ऐसा कुछ नहीं।
आप कह रहे हैं कि ये वोट के लिए नहीं है। आपका भी यही मानना है क्या?
हाँ जी, मेरा भी यही मानना है और बहुत अच्छी बात है, महिलाओं का आरक्षण मिलेगा, इससे महिलाएँ अपना आगे पक्ष रख सकती है फ्यूचर में। और सभी महिलाओं के लिए बहुत अच्छी बात है, आरक्षण मिल रहा है सबको और आज जाके बिल पास होगा दस साल की लड़ाई के बाद, तो ये बहुत अच्छी बात है।
दस साल नहीं, लड़ाई तो सत्ताईस, अट्ठाईस साल की है, बहुत पुरानी लड़ाई।
हाँ हाँ, पर
वैसे 2010 में राज्यसभा से कांग्रेस ने पास करवा दिया था, लोकसभा में नंबर नहीं थे तो पास नहीं करवा पाए थे।
हाँ, तो अब जाके ये बिल पास होगा तो बहुत अच्छी बात है महिलाओं के लिए और इससे हमें बहुत खुशी है।
लेकिन ये बताइए ना, फ़ायदा क्या होगा आपका?
बहुत अच्छे, मतलब महिला।
क्या नाम आपका नाम क्या है?
मेरा नाम सानिया है।
सानिया, क्या करती हैं?
मैं बीए फर्स्ट ईयर में हूँ।
अच्छा बीए फ़र्स्ट ईयर में। इरादा क्या है लाइफ में करने का?
अच्छा, मतलब अपनी फुल आज़ादी चाहिए, मतलब ऐसे फिर।
आज़ाद तो हम 1947 में हो गए थे।
हाँ, नहीं मतलब लड़कियों को कम मिलती है ना, इसलिए तो आगे जाके लड़कियों के लिए अच्छा हो रहा है तो बहुत अच्छी बात है।
तो आप कह रहे हैं कि इससे लड़कियों को और आज़ादी मिलेगी, महिलाओं को और आज़ादी मिलेगी।
हाँ, अगर मतलब पुरुष के मुताबिक महिलाओं को बहुत कम वो दिया जाता है, तो अगर बराबर की हिस्सेदारी होगी तो बहुत अच्छी बात होगी।
क्या बात है, ये कह रही हैं, ये, इन्होंने ये बात की कि पुरुष के मुकाबले महिलाओं को हिस्सेदारी बहुत कम मिलती थी, लेकिन अब इनकी हिस्सेदारी बढ़ रही है। कौन कौन कौन? इनसे बात कर ले। अच्छा आप आइए, आगे आइए। नाम बताइए अपना।
रेशमा।
रेशमा। रेशमा जी, ये बताइए क्या करती हैं आप,
मैं एमए कर रही हूँ।
कौन से सब्जेक्ट में?
इको इकोनॉमिक्स से।
इकोनॉमिक्स। अच्छा ये बताइए, अब चलिए इकोनॉमिक्स की बात है, महिला आरक्षण बिल सुना आपने, नारी वंदन अधिनियम सुना?
जी।
क्या सुना आपने?
ये जो हो रहा है मतलब अट्ठाईस साल से आप सुनते हुए आ रहे हैं और अब लागू होगा ये, तो औरतों को कुछ सुविधाएँ मिलेंगी ये करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए, अपनी बात रखने के लिए। पुरुष जो होते हैं उनके लिए होता है, अब आगे औरतों के लिए भी हो।
लेकिन ये बताइए, आप मुसलमानों के लिए अलग से तो प्रावधान किया नहीं ना, OBC के लिए किया, सिर्फ दलित महिलाओं के लिए किया।
ऐसा कुछ नहीं है, मतलब जो अब हो रहा है तो ये अच्छी बात है, लागू हो रहा है ये।
मतलब आपका कहना है कि भैया हटाओ ना, दलित पिछड़ा क्या होता है, मुसलमान, महिला मतलब महिला।
जी, ऐसे ही है।
हा? आप लोग भी ऐसे ही मानते हैं, महिला मतलब महिला?
आइए इधर, आपसे बात हुई मेरी? नहीं हुई ना? नाम बताइए अपना।
इरम।
इरम, ये बताइए, कह रही है महिला मतलब महिला, तैतीस परसेंट मिल गया काफ़ी है, हमें नहीं चाहिए मुसलमानों के लिए अलग से और पिछड़ों के लिए अलग से। आप भी यही सोचती हैं?
बिल्कुल मुसलमानों के लिए अलग चाहिए।
नहीं, मुसलमानों और
बोले दीजिए इनको, बोली जी।
बिल्कुल मुसलमानों के लिए हमें अलग चाहिए, क्योंकि मुसलमानों के यहाँ पे कोई मान्यता ही नहीं देते हैं कोई भी।
हम्म। मान्यता नहीं देते क्यों?
मुसलमान और हिंदू अलग अलग करके रखते हैं कि मुसलमान ये है, मुसलमान है तो मुसलमान को ये नहीं देंगे, हिंदू है तो हिंदू को ये मिलनी चाहिए।
लेकिन अब तो महिलाओं की बात की जा रही है, महिलाएं।
देखिए, मैं कहना चाहूँगी इस बात के ऊपर, क्योंकि हमारी जो गवर्नमेंट है, मोदी सरकार है, वो मतलब मुसलमान में और हिंदू में कोई फ़र्क, ऐसा कोई भेदभाव नहीं रख रही, और जो हमारी सोच है वो अलग है। लेकिन हमारी।
तो चलिए आप बताइए, नाम बताइए अपना।
इल्मा।
सुना आपने ये आरक्षण के बारे में, महिला आरक्षण? नहीं सुना?
नहीं।
चलिए, इन्होंने सुना नहीं। तो फिलहाल ये थी आ, मुस्लिम महिलाओं के दिल की बात, जो महिला आरक्षण के बाद ये कह रही हैं कि ये एक बहुत ही सराहनीय कदम है। कुछ लोगों का तो ये भी कहना है कि क्या फर्क पड़ता है, कौन मुस्लिम है, कौन दलित है, कौन पिछड़ा है, महिला का मतलब महिला होता है। अब तैंतीस प्रतिशत महिलाएं संसद में होंगी, विधानसभा में होंगी और महिला की आवाज एक महिला बहुत ही आराम से उठाएगी। कैमरामैन राजेश कुमार के साथ श्रीनिवास, ABP news, गाजियाबाद।